दोस्तों आज की वीडियो के अंदर डिस्कशन करेंगे, हाल ही में FYERS ने एक नया अपडेट दिया था, उस अपडेट के अंदर एक नया फीचर ऐड हुआ है जो कि ऑर्डर प्लेसमेंट को लेकर है। एक स्मार्ट ऑर्डर प्लेसमेंट है जिसका हम बहुत बार यूज़ करते हैं ट्रेडिंग के अंदर। काफ़ी सारे ऑप्शंस बायर और ऑप्शन सेलर भी इसका यूज़ करते हैं और कई बार उसको मैनुअली करना काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग होता है, लेकिन अब इसको थोड़ा सिस्टमेटिक तरीके से कर दिया है ताकि आपका टाइम भी बचे और ऑटोमेटिक FYERS का सिस्टम आपके लिए ऑर्डर प्लेसमेंट कर दे उस तरीके से। तो आज की वीडियो के अंदर इस फीचर के बारे में बात करेंगे, प्रैक्टिकल में आपको करके दिखाऊंगा कैसे हम इसको करेंगे, तो उसके ऊपर बात करेंगे। तो ये जो दोस्तों फीचर है ये है average out smart order. Average out smart order बहुत बार हम मार्केट के अंदर एवरेज आउट को यूज करते हैं, इंट्राडे बेसिस पे भी करते हैं, प्लस अगर हम शॉर्ट टर्म की बात करें यानी होल्डिंग्स पे बात करें, होल्डिंग पे भी करते हैं। अब होल्डिंग्स में तो क्या है कि अगर हम किसी स्टॉक को एवरेज आउट करते हैं तो टेक्निकल एनालिसिस की टर्म में इसको सही नहीं माना जाता। कहा जाता है कि आपको गिरते हुए स्टॉक के अंदर एवरेज आउट नहीं करना चाहिए। हालांकि बढ़ते हुए के अंदर आप एवरेज आउट कर सकते हो, वो कोई इशू नहीं है। लेकिन मार्केट के अंदर ऐसे इंडाइसिस भी है जिसके अंदर हम थोड़ा सा बेफिक्र होकर एवरेज आउट करते हैं, भाई सस्ते में खरीदना सब पसंद करते हैं, तो that's why reason ये काफ़ी काम आपके आ सकता है। तो एक बार ये प्लेसमेंट किस तरीके से करते हैं, क्या फीचर, एक बार मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ, फिर प्रैक्टिकली एक बार प्लेटफॉर्म के ऊपर देखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मान लेते हैं एक स्टॉक है, कोई भी कंपनी हम इसको मान लेते हैं, मान लेते हैं ए बी सी कंपनी है और ये कंपनी का स्टॉक है, इसको मैंने बाय करने के लिए सोचा है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक ऑर्डर प्लेसमेंट करी। मैं पहले एक क्वांटिटी या जो भी क्वांटिटी आप चाहे, दस क्वांटिटी, पंद्रह क्वांटिटी, बीस क्वांटिटी, व्हाटएवर जो भी आप चाहे। मान लेते हैं कि हमने डिसाइड करा कि एक क्वांटिटी लेकर के देखते हैं कि स्टॉक बढ़ता है नहीं बढ़ता, अगर बढ़ेगा तो और ले लेंगे। तो पहले आपने एक बाइंग करी, मान लेते हैं कि एक सौ एक पर आपने स्टॉक में एक क्वांटिटी डाली और आपने उसको बाय कर लिया और आपने एक स्मार्ट ऑर्डर लगा दिया कि भाई इतना स्टॉक ऊपर बढ़ेगा तो मेरे लिए और क्वांटिटी ऐड करते जाना। अब मेरा डिसीजन है, मैं दो बार करना चाहता हूँ, तीन बार, चार बार, पांच बार, दस बार, जो भी मैं करना चाहता हूँ वो मेरा डिसीजन है, मैं अपने हिसाब से उसको ऐड करूंगा, ठीक है। तो मान लेते हैं मैंने तीन बार डिसाइड करा कि एक सौ एक पर मैंने फर्स्ट बाइंग कर ली, अगर स्टॉक ऊपर जाता है, मान लेते हैं एक सौ दो पर जाता है तो एक और बाय कर लो। तो ये स्मार्ट ऑर्डर क्या करेगा, ऑटोमेटिक ये वाला काम तो आपने मैनुअल करा, एक बार ऑर्डर प्लेसमेंट दे दी, फिर ये ऊपर के जितने ऑर्डर लगेंगे वो ऑटोमेटिक लगते चले जाएंगे। अगर प्राइस और ऊपर जाता है तो ये काम आपका होता चले जाएगा। दूसरा तरीका दोस्तों इसमें क्या है, ये तो हमने अपसाइड लगाया है, काफ़ी लोग एवरेज आउट डाउन साइड भी करते हैं। हालांकि आपकी स्ट्रेटजी है, आपने उसको बैकटेस्ट करा है और आप चाहते हैं कि इसको डाउन साइड करें, या फिर ई टी एफ्स वगैरह के अंदर इंडेक्स फंड में इंडेक्स के जो ई टी एफ्स होते हैं उसमें काफ़ी लोग पोजिशनल बेसिस पे एवरेज आउट करना पसंद करते हैं। तो अगर आप वो करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। मान लेते हैं कि पहली आपकी बाइंग यहाँ पर हो गई एक सौ तीन पर, आपने एक बाइंग कर ली, क्वांटिटी ऐड कर दी। अब आप ये सोच रहे हैं मार्केट ऊपर जाएगा, अगर मार्केट ऊपर ना जा करके नीचे चला गया तो आपने अपनी एवरेज प्राइस को कम करने के लिए नीचे के लेवल पे कुछ और बाइंग कर ली, तो ये ऑटोमेटिक लगेंगे नीचे के ऑर्डर, और ये वाला जो ऑर्डर है ये भी ऑटोमेटिक लगेगा। तो इस तरीके से जो fyers का न्यू फीचर है जिसके अंदर एवरेज आउट स्मार्ट ऑर्डर इस तरीके से मार्केट में काम करता है। अब एक काम करते हैं, प्रैक्टिकली मैं fyers के प्लेटफॉर्म पे लेकर के जाता हूँ। मैंने अभी बैक टेस्ट भी करा है इसको आधे एक घंटे पहले, मैंने खुद ट्राई करके देखा है, वो मैं आपको दिखाऊंगा, प्लस कैसे प्लेसमेंट करते हैं वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो एक बार fyers पे चलते हैं और देखते हैं दोस्तों। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का trading chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal. पीछे आप देखिए fyers का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म मैंने ओपन करके रखा है। यहाँ पर बहुत सारे फीचर्स हमें मिलते हैं, बहुत ही फैंटेस्टिक चार्ट मिलता है। खास बात ये होती है fyers की, अगर आप मार्केट के अंदर बहुत फ्रिक्वेंटली ट्रेड करना कर, पसंद करते हो, जैसे ये स्कैल्पिंग वगैरह या इंट्राडे वगैरह, तो उसमें एक ही विंडो के ऊपर आपके सारे काम हो जाते हैं। मतलब इसी इसी विंडो पे आप चार्ट देख सकते हैं, ऑर्डर लगा सकते हैं, प्लस होल्डिंग्स देख सकते हैं इसी विंडो पे। देखिए मैं थोड़ा सा इसको ऊपर करने की कोशिश करता हूँ, अगर हो जाए इस पेन से, ये देखिए, तो यहीं पर आपको अपनी पोजिशंस वगैरह यहाँ पर दिख जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैंने स्मार्ट ऑर्डर लगाया था टेस्ट करने के लिए कि कैसे काम करता है, then उसके बाद मैंने वीडियो शूट करी है। अभी ये लाइव चल रहा है ऑर्डर, ठीक है, लाइव इसको लगाया है। तो इसके अंदर देखिए जब मैंने लगाया था तब उस टाइम ये टॉप पर चल रहा था, यानी इसको ब्रेकआउट करने की कोशिश कर रहा था। यहाँ पर मैंने इसको लगाया था और फिर डाउन साइड मैंने एवरेज आउट के पांच ऑर्डर लगाए थे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ जो ऑर्डर्स है वो किस किस तरीके से एग्जीक्यूट हुए हैं। इसको थोड़ा सा हम अप कर देते हैं, ये देखिए तो किस किस तरीके से एग्जीक्यूट हुए हैं वो देखिए। पहला जो मैंने यहाँ पर ऑर्डर लगाया था, यहाँ देखिए, अभी प्रैक्टिकली भी बताऊंगा मैं आपको कि कैसे लगाते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने इंट्राडे पर टेस्टिंग के लिए बाय करा एस बी आई को और एक क्वांटिटी, और उस टाइम, अच्छा ये तो दोस्तों क्या है, ये अभी रिसेंटली वाला है, जो स्टार्टिंग करी थी वो यहाँ से करी थी, स्टार्ट यहाँ से हुआ है नीचे से, ठीक है। एक क्वांटिटी बाय करी तब ये था एक सौ ग्यारह नब्बे पर, और नहीं अभी है लिमिट प्राइस जो था ये देखिए आठ सौ के आसपास मैंने यहाँ बाय करा था, फील करा था। और यहाँ पर देखिए टाइमिंग भी लिखा है ग्यारह बज के तेईस मिनट पर, ठीक है। फिर then उसके बाद ये जो नीचे के ऑर्डर लगे हैं ये ऑटोमेटिक फील्ड होते हुए चले गए, ऑटोमेटिक फील होते हुए चले गए, और जो मेरा एवरेज प्राइस है वो धीरे धीरे नीचे भी आ गया, क्योंकि आठ सौ रुपये नहीं था, फिर वो नीचे की तरफ आ गया। तो ये सारे ऑर्डर ऑटोमेटिक लगे हैं। यहाँ पर एक बार इसको हटा के मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए अब एवरेज प्राइस देखिए आठ सौ पे आ गया। जब स्टार्टिंग करी थी यहाँ का ही एवरेज प्राइस था आठ सौ दो के आसपास जब पहली बाइंग हुई थी, फिर then उसके बाद वो धीरे धीरे करके नीचे आता चला गया। यहाँ पर दोस्तों ऑर्डर प्लेसमेंट हुई, तो इसको एक बार मैं हटा देता हूँ, ठीक है, ये एक बार हटा देते हैं और क्लोज पोजीशन कर देते हैं। ये सारी पोजीशन अब क्लोज हो गई है। अब यहाँ पर कोई एक स्टॉक दूसरा लगाता हूँ और वहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसा परफॉर्म कर रहा है। तो कोई भी एक स्टॉक लगा लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल पी एन बी ले लेते हैं, पंजाब नेशनल बैंक, ठीक है। तो ये बैंक का स्टॉक ले लेते हैं। अब मान लेते हैं कि मुझे मार्केट में एवरेज आउट की एक स्ट्रैटेजी लगानी है कि मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है, ठीक है, लेकिन अगर मार्केट नीचे गया तो मैं नीचे के लेवल पर और बाय करूंगा। अगर आप ऐसा करना चाहते हैं, मैं राय नहीं दे रहा आपको, फीचर कैसे काम कर रहा है वो हम आपको बता रहे हैं। प्लस आप चाहते हैं कि नहीं जी ऊपर तक आएगा मतलब तब तब जाकर के हम बढ़ाएंगे, यानी अपसाइड हम एवरेज आउट करेंगे, वो भी आप कर सकते हैं। प्लस आप चाहे कि पोजिशनल पोजीशन मुझे पोजीशन बेसिस पे करना है, जैसे कि मान लेते हैं निफ्टी फिफ्टी का ई टी एफ है, मान लेते हैं कि आपने लगा लिया कि हर पाँच परसेंट के डाउन पे मैं और निफ्टी का ई टी एफ खरीदूंगा, तो वो भी आप कर सकते हैं। तो फिलहाल एग्जांपल लेते हैं यहाँ पर पी एन बी का। नॉर्मली हमें क्या करते हैं, स्टॉक को बाय कर बाय पे लगाते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर बाय करना चाहता हूँ पी एन बी को एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए intraday, overnight, G T T order, plus साथ में लिखा है स्मार्ट ऑर्डर। तो स्मार्ट ऑर्डर पे मैं यहाँ क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखिए सेकंड में देखिए आप बीच में मिडल में आपको दिख रहा है स्मार्ट step order. तो जो step order है इसको मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद अब मैं यहाँ पर लगाऊंगा अपनी जो भी मेरी कंडीशन है वो मैं यहाँ पर लगाऊंगा। तो सबसे पहले आपको डिसाइड करना है कि इंट्राडे ट्रेड के लिए आप एवरेज आउट कर रहे हैं या ओवरनाइट के लिए कर रहे हैं। अगर मैं इंट्राडे पे क्लिक करता हूँ तो इंट्राडे बेस पर होगा, प्लस ओवरनाइट पे मैं क्लिक करूंगा तो ओवरनाइट बेसिस पर होगा। लेकिन ओवरनाइट में एक चीज़ का ध्यान रखिएगा आप, अगर आप बाय कर रहे हैं तो कोई इशू नहीं है, आप ऑर्डर लगाएंगे बाय ऑटोमेटिक होता रहेगा। लेकिन अगर आप सेल करने पर आए कि भाई आप चाहते हैं कि मैं सेल करना चाहूँ, अपनी एग्जिट करना चाहूँ पोजीशन को, तो एग्जिट करने के लिए आपको D D P I active करना पड़ेगा, क्योंकि बिना डी डी पी आई के लिए वो एग्जीक्यूट नहीं कर पाएगा। क्योंकि नॉर्मली क्या होता है, आपको पिन डालना पड़ता है, ओ टी पी डालना पड़ता है, तब वो सेल होता है। तो सेल करने के लिए आपको ये काम करना पड़ेगा सिर्फ होल्डिंग्स के अंदर। बाकी अगर आप ऑप्शंस वगैरह कर रहे हो, फ्यूचर्स वगैरह कर रहे हो, तो उसमें इशू नहीं है, तो उसमें आप कर सकते हैं। तो इंट्राडे पे मान लेते हैं कि हम यहाँ पर एक बाय ऑर्डर लगा रहे हैं। देखिए मैंने बाय पे क्लिक करा है, अगर मैं सेल ऑर्डर लगाना चाहूँ तो सेल भी लगा सकता हूँ। तो फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर बाय ऑर्डर पे क्लिक करा है। अब यहाँ पर देखिए मान लेते हैं कि मैं यहाँ पर एवरेज क्वांटिटी लगाना चाहता हूँ फॉर एग्जाम्पल फाइव, ठीक है, और यहाँ पर मैंने लगा दिया ट्वेंटी। अब इसका मतलब ये है कि शुरुआत में ये पांच क्वांटिटी बाय कर लेगा, ठीक है। पांच क्वांटिटी बाय करने के बाद इनिशियल बेसिस से पांच कर लेगा, बाकी रिमेनिंग जितनी क्वांटिटी बच गई वो फिर एवरेज आउट पर लेकर के आएगा। कितने प्राइस डिफरेंस पे मुझे एवरेज आउट करना है वो मैं यहाँ पर डाल सकता हूँ। तो यहाँ पर देखिए लगभग एक सौ चार रुपये का चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मान लेते हैं कि मैं बहुत फ्रिक्वेंटली अगर मैं करना चाहूँ, अगर ये पॉसिबल है तो यहाँ पर करते हैं, नहीं लेस देन, देखिए ये कह रहा है कि ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो से लेस नहीं होना चाहिए, तो एक काम करते हैं ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो ही डाल देते हैं, मतलब एवरी ट्वेंटी पैसा पर ये एवरेज आउट करेगा। अब ये आपसे पूछ रहा है जी अपसाइड एवरेज आउट करना है या डाउन साइड एवरेज आउट करना है। तो जैसे कि हमने डिसाइड करा था कि मार्केट नीचे गिरेगी तो मैं और क्वांटिटी लूंगा, तो मैं यहाँ पर डाउन पे क्लिक कर दूंगा। लेकिन अगर आपको अपसाइड लेना था कि अगर ऊपर गया तो और लूंगा, ऊपर गया तो और लूंगा, तो वो भी आप कर सकते हैं। और बाकी टेक्निकल एनालिसिस के टर्म में हम ऊपर की साइड एवरेज आउट करना ज़्यादा सेफ मानते हैं क्योंकि वो ज़्यादा सेफ होता है। लेकिन मैं सिर्फ फीचर समझा रहा हूँ, that's why reason मैंने यहाँ पर डाउन क्लिक कर दिया, ठीक है। उसके बाद आप start time and end time भी डिसाइड कर सकते हैं कि क्या आप अपना स्टार्ट टाइम रखना चाहते हैं, क्या आप एंड टाइम रखना चाहते हैं, वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि भाई इतने टाइम के अंदर ही मुझे करना है, उसके बाद मैं छोड़ दूंगा। उसके बाद देखिए एडवांस फीचर में कुछ और आप देखना चाहते हैं कि मार्केट पे लगाना है आपको या सिर्फ लिमिट ही ऑर्डर लेना है, तो वो आप क्लिक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर लिमिट भी लगा सकता हूँ और ये भी लगा सकता हूँ, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। बाकी एडवांस एक बार बंद करते हैं तो, और यहाँ पर देखिए रिक्वायर्ड मार्जिन भी लिखा हुआ आ रहा है, तो यहाँ पर एक बार स्टार्ट करते हैं और इस फीचर को टेस्ट करते हैं कि कैसे काम कर रहा है। तो यहाँ देखिए मैंने स्टार्ट कर दिया, स्टार्ट करके देखिए एक क्वांटिटी मेरी यहाँ पर बाय हो गई है, ठीक है। अब जैसे बीस पैसा नीचे जाएगा तो ऑटोमेटिक देखिए और ये बाय करता हुआ चले जाएगा। तो यहाँ पर मैं एक बार स्मार्ट ऑर्डर पे जाता हूँ और यहाँ पर देखिए बाय मिस्टेक दोस्तों यहाँ पर जो हमने पांच क्वांटिटी लगाई थी वो पांच की जगह एक ही प्लेस्ड हो गई है, तो आप एक ही मान लीजिए। अभी क्या है बीस क्वांटिटी पे चल रहा है, यानी बीस बार ये एवरेज आउट करेगा, यानी जितनी बार नीचे जाएगा। लेकिन अगर मैं चाहूँ तो इसको बंद करना तो मैं यहाँ से इसको बंद भी कर सकता हूँ। ये देखिए यहाँ से मैं चाहूँ तो इसको पॉज कर सकता हूँ और अगर इस ऑर्डर को चाहूँ तो मैं कभी भी बंद कर सकता हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ सिंबल्स दिख रहे हैं, इसी सिंबल पे आप देखिए जो पेन वाला सिंबल है यहाँ से आप इसको मॉडिफाइड कर सकते हैं। क्रॉस वाले से आप अपना पूरा स्मार्ट ऑर्डर बंद कर सकते हैं, स्मार्ट ऑर्डर काम करना बंद कर देगा। Then उसके बाद आप यहाँ से पॉज एंड स्टार्ट कर सकते हैं। तो अभी फिलहाल मैंने पॉज कर दिया है, मैं चाहूँ जब मर्जी इसको स्टार्ट कर सकता हूँ, रनिंग पे ला सकता हूँ। अब यहाँ पर देखिए जो शुरुआत में हमारी एक क्वांटिटी लग गई थी ऑर्डर में, उसका रीज़न ये था, आप देखिए जब हम एडवांस में यहाँ पर जा रहे हैं, या देखिए एडवांस में जब जा रहे हैं तो इनिशियल क्वांटिटी यहाँ पर वन लगी हुई थी, that's why reason वो वन क्वांटिटी में एग्जीक्यूट हुआ फर्स्ट ऑर्डर। तो अगर मैं यहाँ पर चाहूँ तो एडवांस में जाकर के मुझे पहले शुरुआत में कितनी क्वांटिटी बाय करनी है वो मैं यहाँ डाल सकता हूँ, तो उतनी ही क्वांटिटी इनिशियल बेसिस पर ये एग्जीक्यूट करेगा। अब बाकी ये पाँच पाँच जो क्वांटिटी है ये इस पे ही एवरेज आउट कर रहा है जो हमने यहाँ पर डिसाइड करी थी स्टार्टिंग पे।
तो मुझे उम्मीद है ये जो कंफ्यूजन था कि शुरुआत में एक क्वांटिटी क्यों ली वो आपको क्लियर हो गया। अब ये ऑटोमेटिक आपके लिए काम कर रहा है, जब तक ये पॉज है तब तक ये रुक गया है। जैसे मैं इसको रनिंग में लगाऊंगा काम करेगा। तो देखिए मैं यहाँ पर इसको क्लोज करता हूँ और यहाँ पर देखिए मैं इसको रनिंग पे लगाता हूँ। अभी देखिए मैंने यहाँ पर इसको क्लिक करा, अब यहाँ पर देखिए रनिंग पर है, तो ये रनिंग पर अभी चल रहा है। जब मैं चाहूँ तब जा करके मैं इसको एग्जिट कर सकता हूँ और जो भी मेरा इनिशियल बेसिस पर ऑर्डर है मैं इसको हटा सकता हूँ यहाँ से। अब जैसे जैसे मार्केट नीचे जाएगी वैसे वैसे ही ऑटोमेटिक हर ट्वेंटी पैसा डाउन पर जहां पर मैंने ट्रेड लिया था, ट्वेंटी पैसा जो हमने डिसाइड करा है, वैसे वैसे ये बाय करता चले जाएगा पाँच पाँच क्वांटिटी। और उसके बाद अगर मार्केट ऊपर जा रही है तो ये आपको ऑलरेडी जो क्वांटिटी आपने ली है वो प्रॉफिट में आपको दिखाई रहा है। और अगर आप ऊपर की तरफ एवरेज आउट करोगे तो ऊपर की तरफ बाय करता चले जाएगा। अब ये जो ऊपर की तरफ बाय करने वाला जो फीचर है ना, वो उनके लिए बड़ा काम का है जो मार्केट में ऑप्शंस ट्रेड करते हैं बाइंग के लिए, क्योंकि बाइंग में कई बार बहुत अच्छे स्पाइक्स आते हैं। तो स्पाइक्स में कई बार हमें क्वांटिटी अगर हम बढ़ाते हैं अपने तो उसका ज़रूर बेनिफिट मिलता है। तो उस स्पाइक का बेनिफिट उठाने के लिए भी काफ़ी लोग इस चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं कि इनिशियल बेसिस पे कम ले लो और मार्केट अगर परफॉर्म कर रही है तो अपना बाय कर लो। उसके बाद काफ़ी लोग ई टी एफ्स वगैरह यूज़ करते हैं, जैसे कि देखिए मैं यहाँ पर लगाता हूँ निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स। तो यहाँ पर देखिए निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स के ई टी एफ्स मार्केट में अवेलेबल होते हैं, इसको तो आप ट्रेड नहीं कर सकते। तो यहाँ पर देखिए आज निफ्टी फिफ्टी बहुत ज़्यादा डाउन है, गैप डाउन हुआ उसके बाद नीचे गिर रहा है तेज़ी से, चार सौ का लेवल भी ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। तो थोड़ा सा व्यू तो नेगेटिव हुआ है मार्केट में। लेकिन काफ़ी लोग क्या करते हैं, जैसे कि इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के लिए बाय करते हैं ई टी एफ्स को, निफ्टी के ई टी एफ्स को आपने बाय करा और मार्केट अगर गिर गया तो आपने नीचे का एक स्मार्ट ऑर्डर लगा के रखा है, तो गिर जाए तो और खरीद लो, और गिर जाए तो और खरीद लो। तो वो काम आपको मैनुअल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जितना परसेंटेज मार्केट जो आप डिसाइड करोगे कि भाई इतना पॉइंट्स मार्केट गिर जाए तो मेरे लिए बाय हो जाए, तो वो ऑटोमेटिक आपके लिए बाय करता रहेगा। तो ये दोस्तों आपके लिए ये फीचर बड़े काम का है और काफ़ी आपका टाइम बचाएगा। जो लोग एवरेज आउट करके ट्रेड करना पसंद करते हैं उनके लिए बहुत बेनिफिशियल ये हो सकता है। बाकी दोस्तों यही था आज की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ ये जो FYERS का step order यानी एवरेज आउट ऑर्डर वाला जो फीचर है ये आपके ज़रूर काम आएगा और आपको अच्छे से समझ में आ गया है। बाकी दोस्तों वीडियो वाइंड अप करने से पहले एक अपडेट आपके साथ शेयर करता हूँ हमेशा। हमने दोस्तों इंट्राडे trading का एक कोर्स लॉन्च करा है जिसके अंदर आपको सिखाया कि सिस्टमेटिक इंट्राडे trading कैसे कर सकते हैं, स्कैल्पिंग कैसे कर सकते हैं, इक्विटी कैश के अंदर इंट्राडे trading कैसे कर सकते हैं, क्या इनके अंदर रिस्क होते हैं, क्या इनके अंदर रिवॉर्ड हमें मिल सकते हैं, बैक टेस्टिंग का रिजल्ट, साथ में मेरी कुछ स्टेटमेंट मैंने आपके साथ शेयर करी है वो आप देख सकते हैं।
और ये सारा कोर्स आपको लेने के लिए आपको मुझे कोई पैसा नहीं देना होता है, बस छोटा सा काम आपको करना होता है। आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना होता है, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना होता है। सिर्फ इतना काम आप करेंगे, आप हमारे subscriber बन जाएंगे, जिसके लिए कोई पैसा आपको नहीं देना है। तो उसके बाद ये कोर्स हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। और एक काम आपको साथ में और करना है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में गूगल फॉर्म प्रोवाइड किया गया है, उसका लिंक हमने प्रोवाइड कराया है, आप उसको क्लिक करके उस फॉर्म को भर दीजिए, ताकि हम आपको दो से तीन दिन के अंदर आपकी ईमेल आईडी के ऊपर वो कोर्स प्रोवाइड करा सके। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो के अंदर। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी। जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।